आज हम बात करने वाले हैं बीपीसीएल की। पहले इसके फाइनेंशियल नंबर्स की बात कर लेते हैं और फिर हम इसके टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। इससे पहले हम स्टार्ट करें, हम बता दें हमने बीपीसीएल को as a swing trade suggest किया था। ये हमने अराउंड 300 रुपीस पे सजेस्ट किया था और ये हमने अपने Telegram group में सजेस्ट किया था। इसके बाद स्टॉक में एक अच्छा मूवमेंट आया और फिर हमने इसमें उसके बाद अराउंड 356 लेवल्स पे इस पे प्रॉफिट बुकिंग भी हमने बोला था। तो ये सारी बातें करेंगे कि प्रॉफिट बुकिंग क्यों बोला था, बाई क्यों बोला था। पहले हम इसके टेक्निकल्स और फाइनेंस, पहले इसकी फाइनेंशियल स्टडी कर लेते हैं। तो पहले हम इसके जून क्वार्टर्स के जो रिजल्ट आए हैं वो देख लेते हैं। तो आप जून क्वार्टर्स के रिजल्ट देखेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि अराउंड नेट प्रॉफिट जो है वो 10,000 करोड़ प्लस आया हुआ है, काफी अच्छा रिजल्ट है। मार्च क्वार्टर से कंपेयर करेंगे वहां पे भी 6,870 करोड़ का प्रॉफिट है, तो काफी अच्छी ग्रोथ है जून क्वार्टर्स में। दिसंबर से आप मार्च को कंपेयर करेंगे तो वहां पे भी आपको सिग्निफिकेंट ग्रोथ मिलेगी। और फिर यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे लॉस, अगर आप जून क्वार्टर 2022 की बात करें वहां माइनस सिक्स थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट था, मतलब लॉस था माइनस सिक्स थाउजेंड करोड़ का। और आज देखेंगे तो काफी अच्छी ग्रोथ है। बट अगर आप इसके टेक्निकल साइड, इसके चार्ट पैटर्न्स को देखेंगे तो सिग्निफिकेंट ग्रोथ नहीं है। अगर आप जून 2022 की इसकी वैल्यू देखें और जून 2023 की इसकी वैल्यू देखें तो आपको लगेगा इतने अच्छे रिजल्ट्स देने के बाद भी स्टॉक इतना अच्छा नहीं चला। तो ऐसा रीजंस क्या होते हैं? अगर आप नीचे इसके होल्डिंग्स में आए तो आप देख सकते हैं जून 2022 में जो F I thirteen point one seven hold करते थे, जून 2023 में वो 12.55 कर रहे हैं। Which mean जो स्टॉक को बढ़ाते हैं एफ आई एस इंस्टीट्यूट्स वो इसमें बाई नहीं कर रहे इतना। तो तभी आप देख सकते हैं स्टॉक इतना बड़ा ग्रोथ नहीं दिखा रहा एज अ प्राइस। ऑल्दो अगर आप इसमें डी आई एस के नंबर देखें तो उसमें थोड़ा-थोड़ा इंक्रीज जरूर आया है जून के क्वार्टर में। आप लास्ट क्वार्टर में 22.59 था और इस क्वार्टर में 23.10 आया है, तो डी आई एस इसमें बाई जरूर कर रहे हैं, which is a positive sign. तो हम इसकी अब टेक्निकली हमने देख लिया रिजल्ट्स काफी अच्छे हैं, बट फिर भी स्टॉक अगर आप जून की वैल्यू देखेंगे, मैं जून 2022 की एक बार वैल्यू निकाल लेता हूँ, तो है ये है हमारा जून का महीना इस, तो आप देख सकते हैं टू नाइनटी एट थ्री हंड्रेड की वैल्यू ही थी। और अभी भी अगर आप रिजल्ट वाइज देखें, रिजल्ट ऑलमोस्ट डबल हो चुके हैं लॉस मेकिंग से, बट फिर भी प्रॉफिट मतलब जो प्राइस है वो ऐसा कुछ दिखा नहीं रहा कि इसमें कुछ अप मूव आया है, काफी एक रेंज बाउंड मूव ही लग रहा है। तो इसका रीजन क्या होता है, हमने आपको फंडामेंटली बताया कि एफ आई एस जो है वो इतना इंटरेस्टेड नहीं है स्टॉक में। और अगर आप लॉन्ग टर्म देखें, आप टेक्निकली समझना चाहे कि रीजन क्या है, तो आप देख सकते हैं स्टॉक एक रेंज में है। अ, मतलब आप इस वैल्यू को देखें तो स्टॉक एक रेंज में है 2017 से, और आज 2023 चल रहा है, मतलब लास्ट छह साल से स्टॉक एक रेंज में है। यही साल, इस साल में ऐसे ऐसे मतलब ऐसे टाइम होता है जब स्टॉक एक रेंज बाउंड हो जाता है और उसी रेंज में ट्रेड करता रहता है। तो तो जब भी रेंज के नीचे वाले हिस्से में आता है तो आपको बाई करना होता है, जब रेंज के ऊपर वाले हिस्से में आता है तो आपको सेल करना होता है। ये कैसे पता चलता है ये रेंज बाउंड होने वाला है? इसके कुछ साइंस होते हैं। जैसे अगर आप मंथली चार्ट देखें, यहाँ पे आप देखिए ये ट्रेंड लाइन था, मंथली ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है तो इसका ये मतलब नहीं होता स्टॉक क्रैश हो जाएगा। इसका ये मतलब होता है कि आ, इसका ये मतलब भी हो सकता है कि क्रैश हो जाए, बट उसके लिए ना ये जो ये पॉइंट्स है, लो है, स्विंग लो है, वो देखिए वो ब्रेक नहीं हुआ था इसमें कभी भी, तो ये इमीडिएटली रिमूव हो जाएगा। जैसे आप येस बैंक की बात करें, आरबीएल बैंक की बात करें, उसमें आप अगर मंथली चार्ट देखेंगे तो आप देखेंगे जो स्विंग लो है वो काफी जल्दी हट, मतलब ब्रेक डाउन हो गया था उसमें। तो इन स्टॉक्स में वैसा नहीं होता, बट ये स्टॉक्स में ब्रेक होता है तो मतलब ये समझ जाना कि अब इसमें अगले कुछ सालों तक रिटर्न नहीं बनने वाला। और वो टाइम कैसे हम निकाल सकते हैं? अगर आप देखिए ये जो अपमूव है वो अराउंड इस पॉइंट से स्टार्ट हुआ है जो है 2013 और ये है 2017, चार पांच साल का अपमूव था। तो आप समझ लेना पांच छह साल का फिर से एक करेक्शन आने आने वाला था, तो वही इसमें आया है। टॉप में हम और एक हमने और चीज बताई है, जैसे टॉप में अगर आपको डाइवर्जेंस का साइन मिल जाए, इधर भी एक डाइवर्जेंस का साइन मिला था, मंथली चार्ट था, तो ये एक साइन होता है कि स्टॉक ने एक टॉप बना लिया है और अब अगले कुछ मतलब सालों तक ये रेंज में रहेगा। तो ये थी ओवरऑल इस स्टॉक की बात। हाउएवर अगर हम इसकी लॉन्ग टर्म व्यू दे, मतलब अगर मैं फिर से क्वार्टरली चार्ट में आ जाऊं तो एक लॉन्ग टर्म व्यू ये है कि ये जो ये टॉप है फाइव फाइव सिक्सटी अराउंड, ये फ्यूचर में ये ब्रेक करेगा, वो मे बी यहाँ से करे या थोड़ा नीचे आने के बाद करे, बट ये इस लेवल को जरूर ब्रेक करेगा, क्योंकि यहाँ से आप देख सकते हैं एक स्ट्रॉन्ग इंपल्स लगा था और ये सारा एक करेक्टिव स्ट्रक्चर है और फ्यूचर में ये फिर से इस लेवल के ऊपर जरूर जाएगा। बट उसके लिए कितना वेट करना पड़ेगा ये हम आज देखेंगे और आगे की क्या पॉसिबिलिटीज है तो वो भी हम देख लेते हैं। पहले हम शॉर्ट टर्म चार्ट में आ जाते हैं और हमने ये बाई क्यों दिया था वो भी हम आपको बताएंगे। पहले मैं वीकली चार्ट में आपको बताता हूँ। जैसे ये हमने इसको अराउंड 300 लेवल्स पे दिया था, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें, मैं ये recent most recent trend line इसमें ड्रॉ कर लेता हूँ। तो हम अक्सर ये ट्रेंड लाइन को ड्रॉ नहीं करते, तो ये बहुत अच्छा टूल है आपके लिए भी। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अच्छा ब्रेकडाउन आया था, तो ब्रेकआउट ब्रेकआउट आया था, तो इसको हमने क्यों कंसिडर किया था वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे अगर आप चार्ट में लोअर एंड पे जाए तो यहाँ पे भी डेली चार्ट में भी आपको अच्छा ब्रेकआउट आया था, और ये जो ये लेवल था ये ये था आपका, मतलब एक स्टॉक एक हायर हाई बना चुका था डेली चार्ट पे, तो ये रीजन था मेरा स्टॉक को देना और यहाँ से अच्छा मोमेंटम स्टॉक ने दिया था। अगर मैं आपको वापस टेलीग्राम का वो वो दिखाऊं आपको जो कॉल हमने दी थी, तो आप देख सकते हैं ये स्ट्रॉन्ग कैंडल दिया था और हमने यहाँ पे लिखा था कि इसमें आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। आगे की हम एक बात करें इसका रिजल्ट कैसा था तो हम वो भी आपको दिखाएंगे। तो ये थी हमारी कॉल, ये हम आर्ली के चार्ट में हमने बताया था। ये ब्रेकआउट के बाद एक रेंज बना रहा है तो इसका अप मूव आएगा और आप देख सकते हैं इसका आगे का रिजल्ट कुछ ऐसा था, वन वे मूवमेंट इसमें मिली थी स्टॉक में। तो हम इसमें आगे बात करते हैं कि आगे क्या पॉसिबिलिटीज है, तो हम इसमें वापस आ जाते हैं इसके चार्ट में। अब यहाँ पे आपको अगर आप इंटरनली इसको मतलब एक बार मैं इसको फोर आवर्स में आपको समझा देता हूँ। जैसे हम यहाँ पे देख रहे हैं, हमने प्रॉफिट बुकिंग क्यों दिया था वो भी बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं, इसको मैं लेबल कर लेता हूँ पहले। तो यहाँ से आप देख सकते हैं स्टॉक ने एक one two three four five करके एक इम्पल्स लगाया था। तो यहीं पे हमने इसको प्रॉफिट बुकिंग दिया था इस लेवल पे, इस एरिया में। इसका रीजन क्या होता है, अगर पांच वेव की आपकी इम्पल्स लग जाती है, जैसे फोर आवर्स का चार्ट है, यहाँ पे आप टॉप में भी देख सकते हैं एक डाइवर्जेंस है जो फिफ्थ वेव की निशानी होती है, और यहीं पे आप देख सकते हैं इसके बाद एक करेक्टिव स्ट्रक्चर चालू हो गया। अगर आप वीकली चार्ट में देखिए, पहले मैं एक चीज वीकली चार्ट में आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। आप वीकली चार्ट में देखें, यहाँ से तो आपको, यहाँ से तो आपको एक स्ट्रॉन्ग मूव लग गई है और उसके बाद आप देख सकते हैं ये सारा एक करेक्शन है। बट आप इसको कैसे पता कर सकते हैं कि करेक्शन चालू हो गया है? जैसे हमने मंथली में बताया कि जैसे ट्रेंड लाइन ब्रेक डाउन हो तो करेक्शन चालू हो जाती है, वैसे अगर आप फोर आवर डेली में आ जाए इस वीकली चार्ट को देखने के लिए, तो यहाँ पे जो ये ब्रेक डाउन आया, अगर आप यहाँ पे ट्रेंड लाइन एक ड्रॉ करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ब्रेक डाउन आया। तो इसका क्या मतलब हुआ कि अब ये करेक्शन चालू हो गई है। बट ये करेक्शन के बाद आपको बाई करना है क्योंकि इससे पहले आपको एक इम्पल्स लगा हुआ मिल रहा है। तो हम क्या कहते हैं, हमेशा एक इम्पल्स के बाद एक करेक्टिव स्ट्रक्चर आता है और फिर फिर से एक नेक्स्ट मूव अपसाइड आता है। तो यहाँ पे अगर आप इस, इसको स्टडी करें, यहाँ पे हम आपको थोड़ा डिटेल में बताएंगे, मे बी आपको ये अगर नहीं पता तो आप हमारा elliott wave सीरीज देखिए, बट मैं आपको थोड़ा डिटेल में ये स्ट्रक्चर बताता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको थोड़ा करेक्टिव स्ट्रक्चर बना है बीच में। अब कुछ लोग इसे इस टाइप से बनाते हैं कि ये एक, मतलब ये आपका A B C D E है और ये ट्रायंगल है, बट हम इसको थोड़ा अलग से बताएंगे। जैसे आपको अगर आप इसमें इसको मूव को देखें, इस इम्पल्स के बाद यहाँ पे एक शार्प मूव डाउन आया, तो ये हमारा फर्स्ट वेव था ए। उसके बाद आपको एक्सपेक्ट है कि आपको एक बी वेव मिलेगा, बट जो ये मूव मिला हमें एक शार्प मूव मिला है, which means ये बी का तो पार्ट ऑफ बी है, which means ये ए वेव होगा बी का। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो मूव है ये एक स्लो मूव है, which means ये हमारा स्मॉल बी है। और फिर से आपको एक शार्प मूव मिला अपसाइड जो सी वेव है। इन ऑल ये एबीसी जो मूव है वो आपका बड़ा बी बनाता है।
और ये आपका ए वेव है, ये आपका बी वेव है, और फिर आपको एक शार्प मूव मिला डाउन जो आपका सी वेव है। तो ये सारा एक करेक्टिव स्ट्रक्चर है और यहाँ कहीं पे आपका सी वेव मिला है। तो ये इम्पल्स आपका बन चुका था, उसके बाद आपको एक करेक्टिव स्ट्रक्चर मिला था और फिर से आपको यहाँ पे एक नेक्स्ट इम्पल्स मिल गया। अब यहाँ पे आगे क्या हुआ वो भी बात कर लेते हैं। पहले ये स्ट्रक्चर को देख लेते हैं। ये जो स्ट्रक्चर है ये एक एक्सपेंडिंग फ्लैट स्ट्रक्चर है जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है अपने ग्रुप में, बट हमें एक बार फिर, ये एक एक्सपेंडिंग फ्लैट स्ट्रक्चर है। अब अगर आप यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर से आपको वन टू थ्री फोर फाइव कुछ मिला होगा, उसमें, उसमें उसके बाद आपको यहाँ पे अगर आप देखें फिर से आपको कुछ यहाँ पे आपको करेक्टिव स्ट्रक्चर मिला है, एक फॉल मिला, फिर से एक शार्प फॉल मिला, आपका ये हो गया ए वेव, ये आपका हो गया बी वेव और ये आपका हो गया सी वेव। आपको एक इम्पल्स मिला हुआ है, फिर से एक करेक्टिव स्ट्रक्चर मिला तो आपको नेक्स्ट इम्पल्स फिर से मिल गया। अब यहाँ पे काफी लोग पूछते हैं कि अब क्या होगा, तो आपका यहाँ पे स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाता है क्योंकि impulse correction impulse structure complete हो जाता है। तो आगे का जो मूव होता है वो आगे क्या हो रहा है उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर हम इसको फिर से रिमूव कर दे, अब हम इसको वन आवर के चार्ट में स्टडी करते हैं, ये फोर आवर्स को कन्वर्ट करते हैं वन आवर्स में। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी आप इंटरनली वन टू थ्री फोर five करके स्ट्रक्चर हुआ है। वहां पे अगर आप एक बार इसको देखें, यहाँ पे जो ब्रेक डाउन हुआ इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि इम्पल्स के बाद आपको एक करेक्टिव स्ट्रक्चर मिल रहा है, बट ये जो स्ट्रक्चर है ये एक बड़ा करेक्टिव स्ट्रक्चर है। और इसमें, इसमें बड़ा स्ट्रक्चर क्यों है, क्योंकि अगर आप इसका साइज, इसका जो साइज है जो ये यहाँ से चालू हुआ यहाँ पे अभी भी चल रहा है, जो ये स्मॉल करेक्शंस है उससे देखिए अब साइज में बड़ा है, तो इसका मतलब ये बड़े डिग्री की करेक्शन है। और इसमें क्या होता है, इसमें भी आप अगर कंपेयर करें, यहाँ पे आपकी ये पहली वेव है ए, फिर आपको ये जो अपमूव मिला ये है स्मॉल बी, मतलब बी है ये क्योंकि ये स्लो है इसके कंपैरिजन में, और फिर से आपको एक शार्प मूव मिल रहा है जो है आपका सी। अब ये मूव जैसे ही ओवर होगा उसके बाद हमें फिर से अपसाइड हो सकता है, बट पहले हम देखते हैं कि वन आवर में क्या इसका कंडीशन है। यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं वन आवर में एक डाइवर्जेंस है, विच मीन्स वन आवर में हमें लग रहा है कि यहाँ पे एक पुल बैक मिलेगा। अब हम इसको फोर आवर में देखते हैं कि ये पुल बैक के बाद क्या होगा। अगर आप इसको फोर आवर्स में देखें तो ये देखिए यहाँ पे कोई भी डाइवर्जेंस नहीं है, विच मीन्स यहाँ पे जो पुल बैक मिलेगा वन आवर के लिए, उसके बाद फिर से एक फॉल आ सकता है। ऑल्दो ये मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि हमने कुछ ऐसे स्ट्रक्चर देखे हैं जैसे डब्ल्यू एक्स वाई जो होते हैं उसमें जरूरी नहीं है कि एक बार दोबारा फॉल आए, बट हमारी एजम्पशन होती है कि क्योंकि मोमेंटम ज्यादा है तो हमें जो करेक्टिव स्ट्रक्चर मिलेगा उसके बाद और फॉल आएगा। जब तक यहाँ आरली में भी एक डाइवर्जेंस आ जाएगा और फिर हमें, हम प्लान कर सकते हैं अप मूव जो इस फोर आवर के चार्ट में भी आएगा। इसीलिए इसी तरह हमें हर, हर चार्ट में जाके, मतलब हर टाइम इंटरवल में जाके अगर शॉर्ट टर्म आपको देखना है तो शॉर्ट टर्म में पुल बैक आ सकता है कि नहीं, कैसे देखते हैं, या लंबे चार्ट में पुल बैक आ रहा है कि नहीं, कैसे देखते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया, कुछ नया आपने सीखा। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। कोई डाउट है जैसे कमेंट डाल सकते हैं। Thank you.